हारु फिक्स रेटमी गो ब्लू डिस्प्ले प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तो अब सभी का सुहागरे तो आज की इस वीडियो पर दोस्तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है ब्लू डिस्प्ले प्रॉब्लम फिक्स कर सकते तो यह जो ब्लू डिस्प्ले हो रहा है तो य मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हो कि को दोस्तों आप जो है आपने स्क्रीन कलर चेंज कर सकते हैं तो उसी के वज़़ से ये प्रावल्लम क्रेट होते हैं ठीक है हमें अन जाने से वो गलती हो जाते और हमारा जो स्क्रीन है वो ब्लू हो जाते हैं तो अगर आपको भी इस तरह का इशू है तो वीडियो को देखें जानें कि इसके आपको फुक्स करना ये वीडियो शुरु करने से पहले आपकर अपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब करके बेल आइकून को क्लिक जरू से कर देना थिक है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले तो दोस्तों हमें जाना होंगा कि सेटिंग पर भी है अपको क्या करना है मैं आपको बतारे तो आप डिस्प्लेश पर जाईए सबसे पहले यह फ banana you को आफ कर दीजिए रिदिंग मोट से आपका स्क्रीन ब्लू नहीं होगा रेडिश हो जाएगा लेकिन आपको बंद करना है उसके बाद यह पर आप देखेगा ठीक है अगर आप वार्म या फिर कूल सेट करते तो आपका स्क्रीन ब्लू टाइब हो जाएगा ठीक है ब्लू इ सेट करना है उसके बाद दोस्तों चेक करके देखें आपका प्रॉब्लेम फिक्ट हो जाएगा ठीक है तो बस यहीं सॉलुशन काफी है लेकिन अगर आपने और भी कुई सेटिंग कर रखाए तो चलिए हम वह भी चेक करते हैं ठीक है यहां पर और भी सेटिंग है जो जिस पर जाने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है आपको कालर इंवेंशन यह भी ओफ रखना है कालर करेक्शन यह अगर आप इन सब को अन कर देते तो आपका स्क्रीन कलर चेंच हो जाएगा और आपको काफी डिक्कत है आ सकते आप आप जो उफ नहीं कर पाऊगे ठीक है औ को पहले तो वो सब सेट कर देना है ठीक है तो अच्छे से जाके दोस्तों आप अपने फोन को या पर सेट कीजिए सेटिंग कीजिए आपका ब्लू डिस्प्ले प्रॉब्लेम फिक्स हो जाएगा वाई एनी चांस अगर आपको यह प्रॉब्लेम दुबारा से आते तो आप अ जाएए ठीक है सोगे यहाँ पर आपको नहीं जाना हैं एलिडिशनल सेटिंग पर और बे पर कर देना है हूं तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को fix कर सकते हैं लेकिन एक और चीस में आपको बता रहता हूँ अगर हाडवेर लिए आपको यह प्रॉब्लम हो रहा है ठीक है अगर आपके स्क्रीन पर कोई भी क्रेक बगरा है तो हाडवेर का issue हो सकते हैं तो आप कोई भी technician repairing shop में जाए या फिर कोई service center होगा तो उसमें जाके अपने mobile को दे दीजिए उनको बताए कि ऐसा problem है तो वह fix करके देदेगा ठीक है तो हाडवेर लिए प्रॉब्लम हो सकते हैं या पर ऐसा नहीं कि यह प्रॉब्लम जो है आपके मॉबाइल पर सेटिंग के solution कीजिए नहीं हो रहे प्रॉब्लम सॉल्फ तो हाडवेर लिए प्रॉब्लम हो सकते हैं तो जाए फिक्स कीजिए तो आज की इस वीडियो बड़ों सो बस इतने हैं अगर आपको यह वीडियो पसने आया आपको यह guidelines अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए वीडियो को एक लाइक जरू से कर देना तो आज के लिए बस इतने टैंक्स रॉचिंग